हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम यूपी पॉलिटेक्निक सेमेस्टर स्टूडेंट्स के स्कॉलरशिप के बारे में चर्चा करने वाले हैं। डियर स्टूडेंट्स, आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम स्कॉलरशिप से रिलेटेड सारे के सारे इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। आपके सारे के सारे डाउट्स आज के इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं। डियर स्टूडेंट्स, कल मैंने एक वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड कराया था, आशा करते हैं आप लोगों ने इस वीडियो को देखा होगा, जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि सत्र 2021-22 के लिए स्कॉलरशिप के लिए आवेदन के लिए नोटिस आ चुकी है, जो कि यूपी बीटीई की ऑफिशियल नोटिस थी। अब उस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बहुत सारे कमेंट आए, चूँकि मैंने उस वीडियो में पूछा था कि ऐसे हमारे कितने स्टूडेंट्स हैं जिनकी स्कॉलरशिप आई, कितनों की नहीं आई, या कोई प्रॉब्लम है, कोई जानकारी आप चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। स्टूडेंट्स, वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूरा वीडियो देखिएगा। साथ ही साथ आज की इस वीडियो को अपने हर एक ग्रुप में पॉलिटेक्निक के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनके साथ जरूर ज़रूर शेयर कर दीजिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे स्कॉलरशिप को लेकर के परेशान रहते हैं और स्कॉलरशिप जो है डियर स्टूडेंट्स वो आपका अधिकार है, वो आपको मिलना चाहिए। कई सारे बच्चों ने कमेंट सेक्शन में कमेंट किया कि जी हाँ सर, मेरी स्कॉलरशिप आई है। कई सारे बच्चों ने ये भी बोला कि सर मेरे फर्स्ट सेमेस्टर में स्कॉलरशिप आई है और वो ये सोच रहे हैं कि अब जो अपडेट आई वो सेकंड सेमेस्टर के लिए है और हमें सेकंड सेमेस्टर में भी स्कॉलरशिप मिलेगी या नहीं मिलेगी, मैं क्या है उसका पूरा लॉजिक मैं आपको बताऊंगा। थर्ड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स थे, आप फोर्थ सेमेस्टर में गए हैं, आपको फिर से स्कॉलरशिप मिलने वाली है क्या, या ये जो नोटिस आई है ये कब के लिए है, इसका आवेदन कब से स्टार्ट होगा, ये हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। देखो dear students, first of all हम ये आपको बताते हैं स्कॉलरशिप है क्या। स्कॉलरशिप एकमात्र सहायता है स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है, जन कल्याण विभाग की तरफ से। किसके लिए? स्टूडेंट्स के लिए, कि जो वो लोग फीस कॉलेज में जमा करते हैं वही फीस उनकी रिटर्न होती है। बात समझ में आ रही है? जो फीस आप लोग जमा करते हैं वही फीस आप लोगों की रिटर्न होती है। आप ये कह सकते हैं कि फीस हमारी रिटर्न हो रही है, आप ये कह सकते हैं कि हमारी स्कॉलरशिप आ रही है। अब यूपी पॉलिटेक्निक में जो सेमेस्टर स्टूडेंट्स की स्कॉलरशिप आती है उसका क्या कंसेप्ट है उसको ज़रा समझिए। डियर स्टूडेंट, जब आप एडमिशन कराने जाते हैं, जैसे मान लीजिए आप फर्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन कराने गए, तो आपका फर्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन नहीं होता है, आपका फर्स्ट ईयर में एडमिशन होता है। मीन्स एक ही बार में आप फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर दोनों की एक साथ फीस जमा करते हैं, सेमेस्टर वाइज आप फीस नहीं जमा करते हैं।
तो जब आप एक साथ पूरी फीस आप लोग जमा करते हैं तो जब आप स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप करते हैं तो उसमें जो फीस अपना स्ट्रक्चर दिखाते हैं कि हाँ कितनी फ़ीस हमारी लगी है या कितना फ़ीस आपने जमा किया है, वो पूरे साल का होता है। तो जो आपकी स्कॉलरशिप आती है डियर स्टूडेंट्स, वो पूरे वर्ष की आती है। लेकिन हाँ, आपकी जो स्कॉलरशिप होती है वो दो शिफ्ट में आती है। मान के चलिए कि एक सप्ताह के अंदर दोनों शिफ्ट आ जाती है, बहुत ज़्यादा लेट होगा तो एक महीने के अंदर दोनों शिफ्ट आ जाती है, उसमें पूरी की पूरी फीस आपकी रिटर्न हो जाती है। फीस जितनी है उससे थोड़ा बहुत ज़्यादा ही हो सकता है, लेकिन उससे कम फीस जो है आपकी रिटर्न नहीं होती, उससे कम स्कॉलरशिप नहीं आती है। तो पहला डाउट जो बच्चों का आ रहा था कि सर क्या सेकेंड सेमेस्टर में फिर से हमें स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप करना है, तो नहीं डियर स्टूडेंट्स, ये सेकेंड सेमेस्टर के लिए आपके लिए स्कॉलरशिप का फॉर्म नहीं आया है, ये सेकेंड ईयर के लिए आया। अगर आप फर्स्ट ईयर में थे, सेकेंड सेमेस्टर में हैं, तो आप जब आप सेकेंड ईयर में जाएंगे तब आप वहाँ स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप करेंगे। बात समझ में आ रही है? अगर आप सेकेंड ईयर में थे तो सेकेंड, थर्ड सेमेस्टर से आप इस समय फोर्थ सेमेस्टर में हैं। अब फोर्थ सेमेस्टर से जब आप फिफ्थ सेमेस्टर में जाएंगे, मीन्स जब आप थर्ड ईयर में जाएंगे, तब वहाँ पर आप लोग अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप करेंगे। क्लियर हो गई बातें? तो ये चीज़ जो बच्चों के माइंड में चल रहा था कि हमारा फर्स्ट सेमेस्टर में भी स्कॉलरशिप आएगी, सेकेंड सेमेस्टर में भी स्कॉलरशिप आएगी, ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है। साल भर में एक बार स्कॉलरशिप आती है। कुल मिला के बस इतना समझ लीजिए कि जितना फीस के रूप में आप अपने कॉलेज में जमा किए हैं उतनी फीस आपकी वापसी हो जाती है। ये बात आपकी क्लियर हो गई होगी। अब कई सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में कह रहे थे कि सर मेरी स्कॉलरशिप नहीं आई। तो डियर स्टूडेंट्स, अब की बार तो लगभग लगभग सबकी स्कॉलरशिप आई है, कहीं ना कहीं आपके एंड से ही प्रॉब्लम हुई होगी, इसीलिए आपकी स्कॉलरशिप नहीं आई। तो अब की बार के लिए 2021-22 के लिए मैं आप लोगों को अभी से ये वीडियो इसीलिए प्रोवाइड करा रहा हूँ कि आप लोग सचेत हो जाएं। जो कुछ भी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, जैसे सबको इनकम सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगी, आय प्रमाण पत्र आपको बनवाना है। अगर आप ओबीसी, एससी या एसटी कैटेगरी से हैं तो आपको जाति प्रमाण पत्र मीन्स कास्ट सर्टिफिकेट भी बनवाना पड़ेगा। निवास प्रमाण पत्र बहुत ही रेयर केस में मांगा जाता है, लेकिन वो भी आपके पास होना चाहिए क्योंकि अलग-अलग जगहों पर काम लगने लगता रहता है। अब कई सारे बच्चों का इसमें यह भी क्वेश्चन हो सकता है कि सर हमने प्रीवियस ईयर अपना इनकम सर्टिफिकेट बनवाया था, प्रीवियस ईयर सर हमने अपना कास्ट सर्टिफिकेट बनाया था, सर उसकी वैलिडिटी क्या है? तो डियर स्टूडेंट्स, इस समय जो ऑनलाइन आपका ये सब चीज़ें बन रही हैं, इनकम सर्टिफिकेट या कास्ट सर्टिफिकेट या डोमिकल सर्टिफिकेट मीन्स जो आप निवास प्रमाण पत्र कहते हैं, उन सब की वैलिडिटी इस समय गवर्नमेंट ने तीन साल कर दी है। तो अगर तीन साल पूरा नहीं हो रहा है, तीन साल के अंतर्गत है, तो उस सिचुएशन में आप दोबारा उसको यूज़ कर सकते हैं। क्लियर हो गई बातें? तो डियर स्टूडेंट्स, स्कॉलरशिप से रिलेटेड सारी बातें आप लोगों को स्पष्ट हो गई होंगी।
कि जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है वो अभी नहीं फिलअप करना है। आप फर्स्ट ईयर में थे तो सेकेंड ईयर में पहुंच जाएंगे तो फिलअप करेंगे, जब एडमिशन हो जाएगा तब सेकेंड ईयर से थर्ड ईयर में चले जाएंगे तब फिलअप करेंगे, और फिलअप करने के बाद जो अपनी फ़ीस वगैरह होगा जैसे आप फर्स्ट ईयर में किए रहे होंगे वही सेम प्रोसेस आप लोगों को करना है। तो अब की बार जिन बच्चों की स्कॉलरशिप नहीं आई थी, हम ये चाहते हैं कि सभी बच्चों की स्कॉलरशिप आए, इसके लिए वो अपना थोड़ा सा प्रिपरेशन कर लें। बहुत ज़्यादा उसके बारे में सोचने की, बहुत ज़्यादा उसके बारे में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बस जो कुछ भी चीज़ें मैंने आपको डिलीवर कर दी, जो चीज़ें मैंने आपको बता दी, बस उतनी तैयारी कर लीजिए, स्कॉलरशिप आएगी। हाँ, एक और बात और है कि आपने अकाउंट खुलवाया तो अकाउंट खुलवाते समय आपको कुछ चीज़ें ध्यान देनी होनी चाहिए। जो आपकी मार्कशीट सर्टिफिकेट में नाम है, है ना, जो आपकी जात प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र में जो नाम है आपका, नाम पिता का नाम, वही नाम बच्चों आपका आपके अकाउंट में भी होना चाहिए, नहीं तो बहुत सारी समस्याएं आती हैं। तो ये बच्चे आप लोग, एक सलाह है हमारी कि अगर आपका कहीं पर भी नाम वगैरह इधर उधर है तो उसको सही करा लीजिए। हर जगह आपका सेम नाम होना चाहिए। अगर आप सरनेम लगाते हैं तो आपके बैंक अकाउंट में, आपके पैन कार्ड में, आपके आधार कार्ड में, आपके हाई स्कूल के मार्कशीट सर्टिफिकेट में, इंटर के मार्कशीट सर्टिफिकेट में, सब जगह एक ही रहनी होनी चाहिए, नहीं तो आगे चल के स्कॉलरशिप क्या बहुत जगहों पर आप लोगों को इससे समस्या होने वाली है। तो इस वीडियो से ये चीज़ भी मैं आपको एक बता रहा हूँ कि अगर ऐसी कोई सम-, समस्या है आपके साथ तो उसको आप लोग क्लियर कर लीजिए। डियर स्टूडेंट्स, मैं हर एक वीडियो में हमेशा ये प्रयास करता हूँ कि अपने बच्चों के हित के बारे में जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मैं वो बचा सकूँ, बता सकूँ, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मैं उनका हित करा सकूँ, इसी प्रयास में हमेशा रहता हूँ। ये वीडियो प्रत्येक स्टूडेंट्स तक पहुँचाना आपकी जिम्मेदारी है, जिससे प्रत्येक स्टूडेंट की हेल्प हो सके, जिससे उसका स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप करने में अगर पिछली बार प्रॉब्लम हुई थी तो अगली अब की बार जो है डियर स्टूडेंट्स प्रॉब्लम ना हो। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं इस वीडियो में बताई गई जितनी भी इन्फॉर्मेशन है सब कुछ आप लोगों को समझ में आई होगी। ठीक है, समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक करिए। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।